हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब? सब बढ़िया, सब मज़े में? बहुत बढ़िया। तो आज अपन लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं अपने केमिकल पैरामीटर में regarding quality of water, that will be अपना chloride content, nitrogen content, chloride content, metal content and dissolved gases. जिन जिनने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है रिगार्डिंग व्हाट, अपन लोगों ने लास्ट वीडियो में क्या देखा था? हार्डनेस, और इससे पहले क्या देखा था? एल्कलिनिटी। तो प्लीज़ मैं चाहूँगा आप इन दो वीडियोस पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, उसको ज़्यादा देखिए, उससे रिलेटेड GATE में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछ लेता है, डायरेक्ट क्वेश्चंस। तो आज अपन लोग ये पढ़ने वाले हैं टॉपिक। तो मैं आपका वेलकम करता हूँ ऑन QRIOCTYBOX. मेरा नाम है Sachin. तो चलिए शुरू करते हैं। तो भाई लोग आज का टॉप मतलब जो लेक्चर रहने वाला है that will be more theoretical, bore मत ही होएगा, मज़े दिलवाएंगे पूरे जितना हो सके और थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाएंगे आज की वीडियो को, ठीक। तो पहला पैरामीटर अपना क्या था? Chloride. चलिए इसके बारे में बात करते हैं। भैया आप Chloride के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं तो आपके मन में ख्याल आएगा सर Chloride तो अच्छा होता है, अपन लोगों ने तो पढ़ा था, किसके काम आता है? डिसइंफेक्ट करने के काम आता है। बट यार कोई भी चीज़ ज़्यादा कंटेंट में रहती है ना तो वो अपने शरीर के लिए अच्छी नहीं होती। कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ ज़्यादा अमाउंट में अगर ले ली जाए तो वो अच्छी नहीं होती। चाहे अच्छा खाना ले लीजिए या ज़्यादा पढ़ लीजिए, तो थोड़ा मूड को भी रिफ्रेश करना चाहिए, ठीक। तो यार अपना Chloride कंटेंट कहाँ से आता है, तो पहले सोर्सेज के बारे में जान लें। सोर्सेस दैट इज़ अपना नथिंग बट NaCl। नमक में भी तो Chloride कंटेंट है ना, तो मान लीजिए पानी में अगर नमक है तो पानी में Chloride भी होगा। क्यों? अरे नमक को पानी में घोलोगे तो कहीं ना कहीं से तो मतलब टूटेगा ही ना। Na पॉजिटिव NaCl में टूटेगा ना, NaCl ऐसे ही टूटता है ना। तो ये कहाँ से आ सकता है और नमक? अरे सोचिए, अरे भैया आपके यूरिन में भी तो नमक ही होता है, जो अपना किडनी निकाल देता है सारा, अ, इन वाटर फॉर्म, तो यूरिन में भी नमक रहता है। कभी किसी का समझ रहे हैं? <laughs> चलिए खैर वो तो बात हो गई कहाँ से आ रहा है, ठीक। तो हम भी एक कंट्रीब्यूटर है Chloride कंटेंट के लिए इन वाटर। फिर इसके बाद आता है मरीन डिपॉजिट्स। मरीन डिपॉजिट्स, अब भाई लोग मरीन डिपॉजिट से क्या दिमाग में आ रहा है? Marine deposit in the sense, अ, जैसे अपना चूना पत्थर रहते हैं ना, जो, अ, पानी के अंदर जो चट्टानें रहती हैं जिसमें मूंगे उग जाते हैं, तो वो भी एक सोर्स है Chloride के इन वाटर, ठीक। तो वहाँ से देख लीजिएगा। प्लस जो अपना इंडस्ट्रियल वेस्ट रहता है ना, इंडस्ट्रियल वेस्ट, वो भी Chloride बहुत ज़्यादा रिलीज़ करता है। तो अगर मान लीजिए पानी के अंदर अगर आप, अगर आपको Chloride कंटेंट मिल रहा है ना किसी भी फ्रेश वाटर सोर्स में, तो समझ लीजिएगा क्या कि किसी ने आके उसमें यूरिन कर दिया है, या तो किसी इंडस्ट्रियल का एफ्लुएंट जो नाला निकल रहा है किसी इंडस्ट्री से, वो जाके उस पानी में डंप हो रहा है, तो उसकी वजह से भी उसके अंदर Chloride कंटेंट आ जाता है, ठीक। तो ये हो गए अपना सोर्सेस। तो यार Chloride जो कंटेंट है ना वो मतलब इंसानों के लिए तो उतना हानिकारक होता नहीं है, बट वो क्या करता है पानी के अंदर सॉल्ट, सॉल्टी टेस्ट ले आता है। आखिरकार है तो नमक, है ना, तो सॉल्टी टेस्ट लाता है। अब नमकीन पानी किसको पसंद होगा? तो जो इसकी मैक्सिमम अलाउेबल लिमिट है ना, maximum allowable limit, maximum allowable limit वो अपन जो आई एस कोड में फिक्स कर रखी है, मतलब इंडियन स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग, दैट इज़ अपना 250 ppm। इतना अलाउड है, इसके ऊपर जाएगा देन इट्स नॉट अलाउड। इतना नमकीन पानी कौन ही पीना चाहेगा यार, किडनी खराब हो सकता है, है ना। तो सेम सेंस में ले लेते हैं। अब इसका मेजरमेंट कैसे करते हैं? मेजरमेंट ये तो बता दिया कि 250 ppm, बट ये तो, ये भी तो मालूम होना चाहिए कि मेजरमेंट कैसे करेंगे, है ना। तो उसके लिए अपन लोग वही टाइट्रेशन करेंगे, टाइट्रेशन फॉर Chloride कंटेंट। तो इसके टाइट्रेशन को अपन लोग अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेट, अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन कहते हैं, अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन। यार ये बेसिक बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ एनवायरमेंटल लैब्स की, ठीक है, तो याद रखना, पूछ लेता है। इसमें क्या यूज़ करते हैं अपन लोग? Titrant, titrant used, that is nothing but what, silver nitrate. हाँ सर चांदी आ गया, अब तो अपन लोग चमकाएगा इसको। हाँ भैया वैसे ही होता है, सिल्वरिंग बन जाता है, ठीक है। तो अपन लोग ऐसे लिखते हैं ए जी एन ओ थ्री, ठीक। इसके अंदर जो इंडिकेटर यूज़ होता है, इंडिकेटर यूज दैट इज़ अपना व्हाट, सोचो, दैट इज़ अपना पोटेशियम क्रोमेट। इसको अपन लोग ऐसे लिखते हैं K two C R O four, that is nothing but potassium chromate. यार ये बेसिक चीज़ें मैं ना आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कल को अगर आप लैब में भी अगर आपका वाइवा वगैरह होता है तो आप वहाँ पे आंसर दे पाओ, ठीक। क्योंकि लैब टेक्नीशियन उतना हेल्प करते नहीं है, मैम लोग अपने में बिजी रहते हैं, समझ सकता हूँ, हमने भी बी टेक करा हुआ है, बी एम टेक भी कर चुके हैं। तो इन दैट सेंस मैं इसलिए आपको हेल्प कर रहा हूँ कि थोड़ा थियोरेटिकल भी नॉलेज रहना चाहिए। तो जो इसका एंड पॉइंट रहता है ना after titration, that is reddish brown, ठीक, रेडिश ब्राउन कलर का टाइट मतलब एंड पॉइंट आ जाता है। तो वैसे ही यार एन वन वी वन से निकाल लेना, ठीक, N one V one to N two V two, ठीक है। ये हो गया आपका टाइट्रेंट का नॉर्मेलिटी, ये हो गया अमाउंट ऑफ टाइट्रेंट यूज्ड, ये हो गया आपका volume of what, volume of sample जिसमें आपको क्लोरीन कंटेंट निकालना है, ठीक है। और इक्विवेलेंसी फैक्टर देख लेना कि किसके ग्राम इक्विवेलेंट में निकाल रहे हैं, वो सब मैंने अल्कलिनिटी में बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करा है, इसलिए बार बार बोल रहा हूँ अल्कलिनिटी वाला वीडियो ज़रूर देखना, ठीक है। थोड़ा लेंदी है बट बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है वो, ठीक है। तो ये हो गया अपना Chloride कंटेंट के रिगार्डिंग। अब आगे बढ़ते हैं इसमें।
तो नेक्स्ट है अपना भैया Nitrogen, इंपॉर्टेंट से क्वेश्चंस पूछता है GATE में, ठीक है, GATE पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। तो जो अपना Nitrogen का मतलब है ना, वो कैसे आता है पानी के अंदर, सोर्सेज क्या हो सकते हैं। तो यार जैसे अपन लोगों ने हाइड्रोलॉजिकल साइकिल पढ़ा है कि पूरा मतलब पानी कैसे घूमता है अपने इकोसिस्टम में, पूरे एटमॉस्फेयर में, पहले बारिश होता है, फिर नीचे गिरता है, फिर वो इवेपोरेट होता है, फिर ऊपर बादल बनते हैं, फिर वो साइकिल चलती रहती है, ठीक है। तो सिमिलर फैशन में अपना Nitrogen साइकिल भी होता है। तो अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल में environmental engineering पढ़ेंगे या जो भी अपन अपने भाई लोग एमएससी पढ़ चुके हैं एनवायरमेंटल साइंस में, उन लोगों को ये पता होगा। सिमिलरली एक फॉस्फोरस साइकिल भी होता है। तो इतना डीप में नहीं जाऊंगा, उतना ही डिलीवर करना चाहिए ना जितना आपके काम आए। ज़्यादा ज्ञान दे दूंगा तो आपका मतलब ओवरफ्लो कर जाएगा। लेकिन यार एक अच्छी बात है, नॉलेज होना चाहिए हर किसी के लिए। तो बेसिक्स में आ जाते हैं कि जो अपना Nitrogen रहता है वो किन किन फॉर्म्स में प्रेजेंट रहता है, ठीक। तो पहला फॉर्म है इसका, दैट इज़ अपना अमोनिया, ठीक। पहला फॉर्म रहता है Nitrogen का, it's ammonia. Second form is organic nitrogen, ठीक, और एल्ब्यूमिनॉइड। अब यार साइंटिस्ट वगैरह रहते हैं, उन लोग नामकरण देते रहते हैं अलग अलग, बट मेरे को तो ऑर्गेनिक नहीं पसंद है, बट एग्जाम्स में कभी भी पूछ लेता है एल्ब्यूमिनॉइड को और क्या कहते हैं, तो याद कर लेना इसको, ठीक है। इसके बाद आता है अपना नाइट्राइट्स, उसके बाद आता है अपना लास्ट में नाइट्रेट्स, ठीक। तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं, क्या है, किस लिए है, क्यों होता है। तो यार अगर मान लीजिए मेरा पानी के अंदर Nitrogen कंटेंट है, तो वो सीधा सीधा कर मतलब हमको बताता है कि there is organic matter present in water, ठीक। अब ये जो organic matter present in water है वो कभी ना कभी तो मरेगा, उसकी लाइफ टाइम होगी ना, तो मरने के बाद उसकी डेड बॉडी बचेगी, डेड बॉडी बचेगी तो उसको खाने के लिए फिर क्या होंगे उसमें, उसका डीकेइंग होगा ना, और ऑर्गेनिजम्स आएंगे जो उसके ऊपर फीड करेंगे। उससे क्या हो रहा है, अपना पानी कंटामिनेट हो रहा है, किससे, बायोलॉजिकल ऑर्गेनिजम्स के साथ। तो हमारा Nitrogen कंटेंट हमें सीधा सीधा क्या अलार्म कर रहा है कि भैया अगर पानी के अंदर कोई क्या ऑर्गेन मतलब ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है तो उसके अंदर बायो ऑर्गेनिजम्स भी प्रेजेंट हो जाएंगे जो अपनी बॉडी के अंदर आ सकते हैं अगर अपन ने Nitrogen से भरा हुआ पानी को पी लिया, तो इसलिए बचना चाहिए, ठीक। तो ये क्या स्टेजेस बताती हैं हमको, जैसे मान लीजिए मेरा जो ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट था पानी के अंदर, तो वो अगर मान लीजिए इनिशियल स्टेज में, इनिशियल, इनिशियल स्टेज में, इनिशियल स्टेज में जस्ट चालू हुआ है सड़ना, जस्ट स्टार्टेड।
डिकेइंग, ठीक। तो वो इनिशियल स्टेज मेरा अमोनिया का कहलाएगा, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जो अपना इनिशियल डिकम्पोजिशन होता है ना, उसके बाद उसमें से अमोनिया की गैस निकलती है, अमोनिया गैस इज रिलीज, ठीक है। तो अमोनिया की गैस निकलती है, बहुत मतलब आपकी नाक के बाल जला देगा, इतना तगड़ा उसका गैस होता है। क्योंकि मैंने इसको खुद मतलब एक्सपीरियंस किया है in my own campus. There is a lake within our campus, वहाँ पे मतलब इतना ज़्यादा एल्गे था, और वो एल्गे मतलब क्यों हुआ था, यूट्रोफिकेशन की वजह से हुआ था, एल्गल बूम। तो जब वो एल्गे सड़ने लग गया ना, तो इट्स अ ऑर्गेनिक मैटर, तो सड़ने के वजह से वहाँ पे मतलब ऐसी बदबू थी, you can't even go near by that place. तो that smell is very strong in nature, ठीक। ये हार्मफुल टू ह्यूमन रहता है। अब यार इतना जहरीला बदबू सूंघ कर I am, I got survived, तो सोच लीजिए कितना आई एम सो पावरफुल है। तो हार्मफुल टू ह्यूमंस रहता है। अब ये मत कहिएगा सर आप ह्यूमन नहीं हैं, आप तो मतलब दूसरे ग्रह से आए हैं। अरे इंसान ही है यार, मतलब कह दिया खतरनाक है, कहने को तो हर कोई स्मोक भी करता है, है ना, हानिकारक, बट नहीं करना चाहिए। तो ये रहता है अपना हार्मफुल टू ह्यूमन। और इसका परमिशेबल लिमिट कितना है, मतलब गवर्नमेंट आई एस कोड्स के अराउंड, सो इसका permissible is around zero point zero, zero point one five P P M. वैसे होना तो नहीं चाहिए, अगर पानी में ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट है तो क्या आप चाहेंगे कि हो उसमें, बट यार इतना अलाउ कर दिया कहीं पर, अगर मान लीजिए कोई ट्रीटमेंट नहीं है so they allowed this much, बहुत कम अमाउंट है यार, zero point one P P M, मतलब दस लाख में इतना एम जी, समझ रहे हैं, मतलब नाखून के बराबर भी नहीं है। तो कैसे आप मतलब क्वान्टिफाई कर सकते हैं, तो सिंपल तरीका है इसका, स्टेप टू क्वान्टिफाई। यार सैंपल ले लो जहाँ से आपको मतलब कंफर्म करना है कि कितना उसमें मतलब अमोनिया प्रेजेंट है। तो आप क्या करोगे, सैंपल लिया, उसको बॉईल करा, ठीक। बॉईल करने के बाद क्या होगा, बॉइलिंग करेंगे तो वेपर फेज में बनाया जाएगा, तो उसके अंदर जो ऑर्गेनिक मैटर होगा ना स्टार्ट हो जाएगा बहुत जल्दी जल्दी डीके होना। Arrhenius equation, just increase the rate, just increase the temperature by ten degree Celsius, rate of reaction doubles, ठीक है। कुछ याद आ रहा है कहाँ पढ़ा था अरहेनियस इक्वेशन? जिस जिसने नहीं पढ़ा है प्लीज़ जाकर देख करके आइएगा, पढ़ा रखा है मैंने अरहेनियस इक्वेशन, ठीक है, टेम्परेचर वाले पैरामीटर में फिजिकल जो अपन लोग पढ़े थे। तो टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, गैस निकला, देन जितना भी गैस निकला ना उसको कैप्चर करने की कोशिश करिएगा। अब यार हाथ से थोड़ी ना पकड़ोगे, अपरेटस लेकर के जाओगे ना उसके लिए, उसके लिए अलग अलग मतलब एयर सक्शन डिवाइसेस होते हैं जो उस एयर को मतलब कैप्चर कर लेंगे। फिर आप उसको ले जाकर उसका क्रोमेटोग्राफी करते हो। क्रोमेटोग्राफी एक हाई एंड टेक्नोलॉजी है, टेक्निक है इन द सेंस कि उसके अंदर कौन कौन सी गैसेस प्रेजेंट है, ठीक है, क्वांटिफाई कर देगा कितना ऑक्सीजन कंटेंट है, इतना Nitrogen कंटेंट है, ठीक है। तो क्रोमेटोग्राफी कर दोगे उसके बाद।
That what we call chromatography. Sir अब क्रोमेटोग्राफी तो कोई बताता नहीं है, मैंने बता दिया, खैर पता होना चाहिए, थोड़ा अपर एज मिलना चाहिए ना दोस्तों के बीच में, छाप मारोगे कि जाके सर अपन को ज़्यादा आता है उनसे। चलिए खैर पता चल गया आपको, अच्छी बात है। तो आगे बढ़ते हैं इसी में। सेकेंड इज अपना व्हाट, ऑर्गेनिक एन, ऑर्गेनिक एन या Nitrogen कह लो, ऑर्गेनिक Nitrogen. अब उतना बड़ा मैं लिखने नहीं वाला, एल्यूमिनॉइड करके कुछ इतना सा बड़ा सा, ठीक है। तो ये क्या बताता है हमें, amount of sorry undecomposed organic matter. अब यार पहले स्टेज में तो मतलब जस्ट चालू हुआ था, जैसे आप अपना बाइक स्टार्ट करते हैं ना तो धीरे धीरे तो चालू होता है, किक स्टार्ट मारने से थोड़ा आलसीपन होता है, अपने से ले लीजिए सुबह उठेगा तो मतलब बहुत स्लोली स्लोली होता है ना, तो वो इनिशियल स्टेज था। तो ये ऑर्गेनिक एन के स्टेज में क्या रहता है, ये अपने को बताता है कि कितना भी अपना जो ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट था वो कितना बचा हुआ है इसके अंदर, ठीक है। तो ये मतलब बिल्कुल अलाउड ही नहीं होता, अलाउड इन द सेंस ना के बराबर, ना के बराबर मतलब कितना, उतना ही हो गया पॉइंट थ्री पी पी एम। यार पानी के अंदर कौन ही चाहेगा कि मतलब और मतलब ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट हो, ठीक है, कोई नहीं चाहता है। तो zero point three P P M तक अलाउड रहता है as per to the I S code, ना के बराबर ही हो गया, ठीक है। तो इसको कैसे अपन लोग मेजर करते हैं, मेजरिंग का सेम खेल है, बॉईल करेंगे पहले। तो पहले क्या करेंगे, अपना सैंपल ले लेंगे, ठीक, सैंपल ले लिया, उसको बॉईल कर दिया, ठीक है। बॉईल करने के बाद उसमें से अमोनिया गैस निकलेगी, ठीक। इसके बाद करे, क्या करेंगे, जो अपन लोगों ने सैंपल को बॉईल किया था ना, उसमें कुछ अभी भी पानी बच गया है, उस पानी को ठंडा करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, सेकंड फर्स्ट स्टेज, मतलब ये फर्स्ट स्टेज हो गया मान लीजिए, फर्स्ट स्टेज। सेकंड स्टेज में क्या करेंगे, उसी बॉइल्ड किए हुए सैंपल में थोड़ा मतलब कम हो जाएगा ना, जो डिकम्पोज हो चुका था, अब कितना बचेगा, उतना ही बचेगा ना जितना पहले से मतलब डिकम्पोज नहीं हुआ होगा। तो उसको अपन लोग अब केमिकल के साथ डाइजेस्ट करेंगे। That chemical we use is potassium permanganate, ठीक। पोटेशियम परमैंगनेट डाला तो इसको एड्रेनलिन रश मिल गया, आह अब तो मैं खा जाएगा उसको, बचे हुए उसको, ठीक है। तो जितना और डाइजेस्ट कर सकता था इस भाई साहब ने कर दिया। फिर अपन लोग ने कहा चलो भाई अब अपने को और गैस निकालना है इसमें से, तो अपन लोगों ने इसको फिर सेकेंड टाइम बॉईल किया, ठीक। फिर इसमें से गैस निकली अमोनिया, इस गैस को कैप्चर किया, ले गए लैब, कर दिया क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी, ठीक। तो यहाँ से अपने को पता चल गया कितना ऑर्गेनिक एन उसमें प्रेजेंट था, ठीक। तो यार अपना जो ये ऑर्गेनिक Nitrogen रहता है ना, इसको अपन लोग क्या कहते हैं, एल ब्यूमिनॉइड, मतलब नामकरण कर रखा है अच्छे से कि भाई अपने को तो वैरायटी माँगता है। तो यार जो अपना ये पहला वाला था ना अमोनिया, ये ammonia that is in free state, free ammonia, free ammonia plus what, organic nitrogen, जो कि ये वाला था, ठीक, ऑर्गेनिक Nitrogen. इसको टुगेदर अपन लोग एक नाम दे रखे हैं जिसको अपन लोग कहते हैं व्हाट, टोटल जेल्डाल। के साइलेंट है याद रखना, जेल डाल Nitrogen, ठीक। तो GATE में पूछता है ये कि, अ, free ammonia plus organic nitrogen को टुगेदर अगर ये एग्जिस्ट करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको अपन लोग जेल्डाल Nitrogen कहते हैं, ठीक। Okay, GATE point of view से इंपॉर्टेंट है। दैट इज अपना नाइट्राइट। तो nitrite is very dangerous, very dangerous to us, ठीक है, इसको याद में रख लेना, नाइट्राइट किल्स, मतलब चाहिए ही नहीं अपने को। तो नाइट्राइट क्या बताता है अपने को, partially decompose, partially decomposed matter. अब यार या तो वो पूरा डिकम्पोज हो जाए या बिल्कुल ही ना हो, मतलब इनिशियल ताज़ा ताज़ा रहे या बिल्कुल सड़, मतलब गल जाए, कुछ हो ही ना उसमें बचा कार्बन। तो यार अगर मान लो कोई अधगला रह जाता है, मान लीजिए कोई लाश है, ठीक, वो सड़ने लगती है और बीच में जाके रुक जाती है, तो यार बहुत बदबू निकलती है ना उसमें से, बहुत टॉक्सिक रह जाता है वो, तो उसके अंदर हार्मफुल बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया पैथोजेंस रहते हैं, तो इसको तो अपन लोग मतलब चाहते ही नहीं है। Nil, that is must not be present, मतलब रहना ही नहीं चाहिए यार, अपने को चाहिए ही नहीं पानी में, ये बिल्कुल नहीं चाहिए ना, पॉइंट वन ना पॉइंट थ्री ना नथिंग, ठीक। तो ये था अपना नाइट्राइट। इसके बाद क्या था अपना नाइट्रेट। अरे सर कोने में बच्चा रख रखा है, वो बिल्कुल ब्लू हो रहा है, उसके बारे में नहीं बताएँगे? अरे सब्र करो थोड़ा, सब बताएँगे यार, ठीक। तो नाइट्राइट क्या था, सॉरी नाइट्रेट क्या था अपना, फुली जो अपना ऑर्गेनिक मैटर रहता है ना, that gets decompose, decompose in the sense oxidised हो चुका है, कुछ नहीं बचा, सब धुआँ धुआँ हो गया। तो यार नाइट्राइट कंटेंट है तो मतलब कुछ अपने को हार्मफुल तो नहीं है, नॉट हार्मफुल।
बट यार कुछ भी ज़्यादा अमाउंट में अच्छा नहीं रहता ना, तो गवर्नमेंट ने अप टू का लिमिट याद रखना 45 ppm अलाउड है, ठीक, इसके ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो अगर इससे ज़्यादा जाता है, अगर मान लीजिए सारा Nitrogen कंटेंट, मतलब Nitrogen के अलग अलग फॉर्म्स हो गए ना, अगर उससे ज़्यादा चला जाता है तो Nitrogen के एक्सेस के वजह से जो सिंड्रोम होता है, ठीक है, दैट इज़ अपना ब्लू बेबी सिंड्रोम। देख रहे हैं बच्चे का मुंह बेचारे का पील मतलब नीला हो गया एकदम। तो बिकॉज यार अपन लोग जब बच्चे रहते हैं तो अपना स्किन बहुत सेंसिटिव रहता है, कुछ भी मतलब बीमारी बहुत जल्दी पकड़ने का चांस रहता है। तो जो अपने नेचुरल इंडिकेटर्स है ना, जो मतलब किसी भी बीमारी को क्विक रिस्पॉन्स देते हैं, दैट इज़ अपना ह्यूमन का बच्चा या किसी का भी बच्चा, ठीक है। तो बच्चों में भी मतलब कुछ भी जैसे कोई भी टॉक्सिकेंट अगर there is in the atmosphere around us pollution कर रहा है, उसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट अपन लोग के ऊपर तो नहीं दिखेगा, अपन लोग बहुत जल्दी अडाप्टिव कर जाते हैं, सेंसिटिव पावर ज़्यादा रहती है, बट बच्चा लोगों का बहुत कम रहता है, तो वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहते हैं किसी भी एक्सपोजर पे, तो उन पर बहुत जल्दी रिएक्शंस दिखता है किसी भी पॉल्यूटेंट का, ठीक है। तो ये था अपना भैया लोग Nitrogen की वजह से ब्लू बेबी सिंड्रोम हो रहा है, इससे भी मन नहीं भरा मतलब लोगों का, तो उन लोगों ने इसको एक और नाम दे दिया, इधर लिख देते हैं, हाँ, दैट इज़ अपना मीथे को देखना, ऐसे मीथेमोग्लोबिनीमा। यार इतना बड़ा नाम ये पूछता है GATE में, इसलिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। हमने तो ऐसे याद कर लिया था, मेथी को ले गया गॉब्लिन बीना के बगैर, मेथी को ले गया गॉब्लिन बीना के बगैर, ऐसे भी याद कर सकते हैं, हर किसी का टेक्निक होता है, तो वैसे याद कर लीजिएगा इसको, ठीक है। Excess of nitrogen in the water, blue baby syndrome को ये भी कहते हैं, ठीक। तो ये तो हो गया Nitrogen से रिलेटेड। तो अपने जो ये Nitrogen को मतलब मेजरमेंट कैसे करते हैं Nitrogen को, that is based upon colour matching technique. Based on what technique? Colour matching technique. अब यार इसमें ज़्यादा डिटेल्स में बताऊंगा तो आप पक जाओगे, सच बता रहा हूँ। तो इतना सफिशिएंट है आपके लिए जितना मैंने आपको बताया है रिगार्डिंग Nitrogen. तो आगे बढ़ते हैं इसी में, ठीक। तो नेक्स्ट इज अपना क्या, आगे बढ़ते हैं इसी में, तो नेक्स्ट इज अपना क्या, दैट इज अपना Flouride. अरे सर फोटोज़ कहाँ कहाँ से ला रहे हैं पकड़ पकड़ के। तो यार Flouride जो रहता है ना पानी के अंदर, वो अप टू वन पीपीएम अगर रहता है तो देन इट्स गुड, ठीक है, वो हेल्प करता है उल्टा, प्रिवेंट्स डेंटल कैविटीज, ठीक, दांत की बीमारियों से बचाता है। बट यही अगर 1.5 से ऊपर चला गया ना तो ये दोनों चीज़ें हो जाती है। ये तो देखा होगा दांत वाला जो पीले पड़ जाते हैं मॉटलिंग, ये कभी नहीं देखा होगा, ये कुछ मैंने नया बताया आपको। दिस इज़ नथिंग बट मेरा बोन फ्लूरोसिस, ठीक, जो इससे बीमारी होती है ना, अगर one P one point five P P से ज़्यादा Flouride कंटेंट है मेरे पानी के अंदर तो उसको अपन लोग फ्लोरोसिस कहते हैं, ठीक है। बोन में भी होता है एंड टीथ में भी होता है, ज़्यादातर तो टीथ का ही बताते हैं बट बोन में भी हो जाता है, ठीक। तो ये तो था अपना Flouride से कंटेंट मतलब रिलेटेड कि क्या रहता है नहीं रहता है। इसके बाद अपन लोग मेटल्स का देख लेते हैं, ठीक, कौन कौन से मेटल्स कंटेंट रहते हैं इन वाटर, दैट इज़ अपना iron and what manganese M N. ये क्या करते हैं, वाटर कलरिंग कर देते हैं, वाटर कलरिंग, ठीक है। Water colouring in the sense, अगर आपने कपड़े धो दिए इन पानी इनके पानी में, तो या तो ये आपके पानी कपड़े को मतलब ख़राब कर देगा, बिल्कुल कलर्ड कर देगा, ठीक। प्लस अगर ये आपके सप्लाई पाइपलाइंस में जा रहा है तो क्या, क्या पता आपका ये फिल्टर मीडिया चोक कर दे, Flouride कंटेंट होता तो बहुत कम अमाउंट में, बट बट कुछ फ्लेक्स ऑफ मतलब आयरन रह जाता है, दैट मतलब डिजॉल्व नहीं हो पाता है because of that iron content, मतलब इतना हाई कंटेंट में रहता है, ठीक है। इसका भी मतलब औकात सेट किया है गवर्नमेंट ने, iron must be less than 0.3 ppm, ठीक, एंड मैग्नीज के लिए कर रखा है गवर्नमेंट में लेस देन 0.05 ppm। देख रहे हैं, मतलब ना के बराबर ही है। तो ये था अपना मेटल्स का, ठीक। इसके बाद अपन लोग देखते हैं क्या, इसके बाद अपन लोग देखते हैं Dissolved Gases. एक एक करके सबको निपटा दिया है, ठीक है। Dissolved Gases, तो यार Dissolved Gases में अपन लोग क्या देख सकते हैं इसमें, फर्स्ट इज अपना एच टू एस। अब जिन जिन के घरों के पास से नाला निकलता है ना, मतलब गंदा नाला बहता है सूवेज का, उन आप लोगों ने देखा है कि जो एसीज वगैरह रहते हैं उनके अंदर जो कॉपर की पाइप्स होती हैं वो गलनी जल्दी हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि एच टू एस गैस एक एसिडिक गैस है, ठीक है, और ये कॉपर, कॉपर एक बहुत सेंसिटिव Metal रहता है, सेंसिटिव, तो कॉपर के साथ रिएक्ट करके उसका ऑक्साइड बना देता है, ठीक है, ऑक्साइड बनाता है और वीक कर देता है कॉपर को। तो देखते हैं कि एसी का मतलब सुनने में आता है कि उसकी गैस लीक हो गई है, जो नाले के बगल में मतलब पास में रहते हैं लोग, जैसे मान लीजिए सूवेज बह रहा है आपके मतलब जस्ट घर के बैकयार्ड से, तो अगर आपने एसी वहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है, जो आपका आउटडोर यूनिट होगा ना, उसके अंदर अगर कॉपर का कुछ भी एलिमेंट इस्तेमाल होगा वो जल्दी ख़राब हो जाएगा और गैस लीक कर जाएगी। घाटा इसका एक ही है। प्लस अगर पानी के सेंस में देखें तो ये bad taste and odour impart करता है पानी में, इम्पार्ट्स इन वाटर, ठीक। दूसरी गैस कौन सी है अपनी, दैट इज़ अपना कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक। ये क्या करता है कि भैया पानी के अंदर से मतलब कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है, इन द सेंस क्या, ऑर्गेनिक matter is present. अब यार डिकम्पोज होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलेगी निकलेगी ना, ऑक्सीजन का इस्तेमाल कर रहे हैं, बदले में क्या छोड़ रहे हैं, सी ओ टू, ठीक। तो ये और क्या करता है, पाइप्स में कोरोजन्स कर देता है, पाइप्स गेट कोरोडेड, ठीक। पानी की जो पाइप्स लाइन जाती है ना, उसके अंदर अगर कार्बन डाइऑक्साइड कंटेंट है पानी में तो वो गलाने लग जाएगा उनको और जंग पकड़ना चालू कर देगा, और उसके जो स्केलिंग्स होगी अंदर की सब मतलब ख़राब हो जाएंगी पाइप ही समझ लीजिए, ठीक। इसके बाद क्या है अपना दूसरा तो बहुत important gas, that is nothing but अपना डीओ गैस, ठीक। तो DO is nothing but dissolved oxygen. अब यार पानी के अंदर तो ऑक्सीजन भी तो होगा ना, गैसेस की बात अगर हम लोग देख रहे हैं डिजॉल्व फॉर्म में, तो एक्वेटिक लाइफ तो उन्हीं में से निकालते हैं गिल्स का यूज़ करके। तो मिनिमम जो डीओ होना चाहिए ना पानी में, दैट इज़ मेरा फोर पी पी एम, इतना तो होना ही चाहिए। अगर इससे कम हुआ तो मेरी एक्वेटिक लाइफ फॉर्म सस्टेन ही नहीं कर पाएंगे, सब मछलियाँ मर के ऊपर आ जाएंगी, ठीक। तो इसको अपन लोग कैसे मेजर करते हैं, सेम टाइट्रेशन का इस्तेमाल करते हैं, उतना डेप्थ में नहीं बताऊंगा। और जो उसका मेथड है ना, दैट इज़ मेरा व्रिंकलर्स मेथड। तो पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पर आइए, विंकलर्स मेथड करिएगा डीओ के लिए। इसके लिए पूरा एक फ्लास्क रहता है, डीओ बॉटल रहती है, आगे पढ़ेंगे बीओडी में, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड में, व्रिंकलर्स और जो वेसल अपन लोग यूज़ करते हैं ना, दैट इज़ अपना डीओ, बीओडी बॉटल, उसका इस्तेमाल करते हैं इस टेस्ट में डिजॉल्व ऑक्सीजन निकालने के लिए। एंड उसके अंदर अपन लोग टाइट्रेशन करते हैं with sodium thiosulphate using potassium iodide as an indicator. तो लास्ट में ना बहुत बादल की तरह उसके अंदर बनता है। किसी को अगर इंटरेस्ट आ रहा है तो यूट्यूब पे जाकर के देखिएगा इसका टाइट्रेशन, बड़ा मज़ेदार रहता है। मैंने तो खुद परफॉर्म किया था इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो इसका व्रिंकलर्स मेथड रहता है, गेट पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, पूछता है इसमें से which method is use for से डिटरमाइनिंग dissolve oxygen in water. तो व्रिंकलर्स मेथड याद रखिएगा। व्रिंकलर कैसे याद रखेंगे, स्पिनर, स्प्रिंकलर, ऐसे याद कर लीजिएगा, व्रिंकलर्स, ठीक है। तो ये हो गया ये। इसके बाद कौन सी और गैस रह सकती है, अरे यार Nitrogen को तो भूल ही गए। अगर मान लीजिए Nitrogen भी कंटेंट है ना, तो समझ जाइएगा कि उसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है, ठीक, ऑर्गेनिक मैटर इज प्रेजेंट। तो भाई लोग ये था अपना last topic in chemical parameter that I covered right now, that is मेरा chloride content, nitrogen content, fluoride content, metal content and dissolved gases. तो इन पर टिक लगा देते हैं, थोड़ा अच्छा फीलिंग आएगा, ठीक। तो यार ये तो थियोरेटिकल था, तो मैं चाहूँगा कि जो मैंने परमिशेबल लिमिट्स आपको बताई है ना, उनको ध्यान में रखिएगा। Nitrogen कंटेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लेता है इन GATE, तो जितना पढ़ाया है उस पर ध्यान दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में अपन लोग बायोलॉजिकल पैरामीटर्स पर डिस्कशन करेंगे, ठीक। तब तक के लिए थैंक यू।